Hello everyone, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. तो दोस्तों आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं SSC CGL की जितनी भी 40 शिफ्ट्स हुई थी उसमें जो भी algebra के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको लेकर। तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लगभग 50 प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। वैसे अगर देखा जाए तो लगभग 100 प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर algebra के सभी 40 शिफ्ट्स में से निकले थे। उनमें से जो यूनिक क्वेश्चंस हैं वो मैं लेके आया हूँ आपके सामने। यूनिक क्वेश्चंस कहने का मतलब जो रिपीटेड क्वेश्चंस थे मैंने उन्हें हटा दिया है। तो जो यूनिक क्वेश्चंस हैं ये लगभग 50 प्लस क्वेश्चंस हैं। तो इस सारे के सारे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप आने वाले समय में कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो CHSL हो, CGL हो, मेन्स हो, कुछ भी हो, तो यहाँ पर आपको इस टाइप के क्वेश्चंस दोबारा देखने मिल सकते हैं बिकॉज ये लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है x square minus five x plus one equals to zero and आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। बहुत ही सिंपल सी बात है। सबसे पहले इसको अगर मैं देखूं और इस माइनस फाइव को इक्वल टू के इधर ले आऊं तो ये हो जाएगा x square plus one equals to five x और एक्स को यहाँ से डिवाइड करने पर हमें मिल जाएगा x plus one by x equals to five. ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन वैसे वैसे भी SSC काफ़ी ज़्यादा पूछता रहता है। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो एक्स क्यूब से डिवाइड कर दीजिएगा तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा x cube plus x plus one by x plus one upon में फाइव। ठीक है, मैंने सिर्फ एक्स क्यूब से डिवाइड किया है, फाइव को नहीं छेड़ा है। इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है, ये वन बाई एक्स क्यूब है। ठीक है, इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है, क्या आएगा, तो सबसे पहले x plus one by x की वैल्यू तो मेरे पास है यहाँ पर, x cube plus one by x cube की वैल्यू निकाल लेंगे हम यहाँ से। X cube plus one by x cube की वैल्यू क्या होती है, तो यहाँ पर ये होती है k cube minus three k. ठीक है, के क्यूब का मतलब one twenty five minus five into three is fifteen, तो ये निकल के कितना आ जाएगा एक सौ दस। तो एक सौ दस वैल्यू किसकी हो गई, x cube plus one by x cube की। बस अब यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दीजिए, एक सौ दस प्लस पाँच बटे पाँच, आंसर कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। बोलिए बात समझ में आई, सिंपल ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, 17 का क्यूब प्लस 7 का cube upon seven square plus seventeen square plus seven square minus k equals to twenty four. अब देखिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पर फॉर्मूला पता होना चाहिए, कौन सा, a cube plus b cube का। A cube plus b cube क्या होता है, तो ये होता है a plus b into a square plus b square minus a b. ठीक है, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं ये फॉर्मूला पुट कर दूं तो ये बन जाएगा 17 plus seven that is twenty four into seventeen का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर माइनस के डिनोमिनेटर में क्या है, seventeen, sorry seven into seventeen आएगा, ठीक है, सेवन इंटू सेवनटीन यहाँ पर आएगा सेवन इंटू सेवनटीन। डिनोमिनेटर में क्या है, तो ये है सेवन का square plus seven square, seventeen का square plus seven square minus k, minus k equals to twenty four. तो देखिए ये ट्वेंटी फोर से ये ट्वेंटी फोर कैंसिल हो गया, इक्वल टू के उधर कर दीजिएगा तो ये बन जाएगा seven seventeen square plus seven square minus seven into seventeen equals to seventeen का square plus seven square minus k। तो आप यहाँ से सिंपली डिड्यूस कर पाएंगे कि ये जो है ये सीधा सीधा के की वैल्यू है। तो के इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, सेवन इंटू सेवनटीन। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। कितना होता है, सत्रह, सत्रह सते एक सौ उन्नीस, यानी हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि यहाँ पर आपको के की वैल्यू ही फाइंड आउट करने बोला गया था। वैसे अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर a cube plus b cube में ए प्लस बी तो यही हो जाएगा ट्वेंटी फोर, जो कि कैंसिल आउट हो जाएगा, और बचेगा क्या, तो ये बन जाएगा a square plus b square minus a b में a square b square b, a square से ए स्क्वायर, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर और माइनस ए बी का मतलब के होगा, ए इंटू बी का मतलब के होगा बेसिकली। तो ए इंटू बी का मतलब सत्रह इंटू सात, तो आप डायरेक्टली भी आंसर पुट कर सकते थे, देख सकते थे। ये सॉल्यूशन मैंने इसलिए किया ताकि आपको बेसिक से क्लियर हो जाए कि आंसर आया कैसे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, लगभग वही सवाल है, बस आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत वैल्यूज चेंज कर दी है। क्या यहाँ पर फोर दे दिया, यहाँ पर फोर्टी दे दिया है, पी की वैल्यू निकालनी है। अब आप समझ गए होगे कि करना क्या है, ये क्या बन जाएगा। तो देखो इतने की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ सेवनटीन माइनस सेवन इंटू सेवनटीन का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर प्लस सेवन इंटू सेवनटीन। बोलिए ठीक है, यहाँ पर सेवन माइनस सेवनटीन टेन हो जाएगा, टेन इंटू फोर फोर्टी, तो ये पूरा पूरा आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ऊपर क्या बचेगा और नीचे वाले को इक्वेट करेंगे तो सेवन इंटू सेवनटीन और पी, इनकी वैल्यू सेम आएगी, तो p equals to seven into seventeen, यानी अगेन एक सौ उन्नीस हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, तो ये दो कंसेक्यूटिवली क्वेश्चन पूछे गए थे, तो मैंने दोनों को इसलिए ले लिया ताकि आपको एक अंदाजा हो जाए कि कैसे क्वेश्चंस आगे भी पूछे जा सकते हैं। दोनों ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x is a negative number such that k plus one by k, k की पावर माइनस वन को वन बाई के लिख सकते हैं, इक्वल्स टू माइनस टू। तो k plus one by k equals to minus two. तो सबसे पहले इस चीज़ को देखकर जो दिमाग में आना चाहिए वो ये कि k की वैल्यू माइनस वन के बराबर है। बोलो ठीक है, अब आपको इसकी वैल्यू निकालनी है तो बहुत ही सिंपल है, के स्क्वायर का मतलब प्लस वन हो जाएगा, minus four minus two divided by plus one minus one minus five, simple आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा, minus six plus one is five, minus का फाइव अपॉन छः में से एक गया, छः में से एक गया तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा, तो माइनस वन, तो आंसर कितना हो जाएगा फाइनली plus one. मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। ठीक है, इसी प्रकार कभी अगर आपको k plus one by k equals to two आ जाए तो क्या समझ जाएंगे, तुरंत k की वैल्यू वन पुट करनी है हमको बिना ज़्यादा सोचे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by x equals to this, आपको निकालनी है x की power four plus one by x की पावर फोर। चलिए बहुत ही सिंपल सी बात है, हम सभी को पता है अगर x plus one by x equals to k दिया होता है तो x square plus one by x square कितना होता है, तो ये होता है के स्क्वायर माइनस टू। इस लिहाज से अगर मैं यहाँ पर पुट कर दूं तो पच्चीस दूनी पचास, पचास में से दो गया तो ये बचेगा फोर्टी एट। अभी आपको जो वैल्यू मिली है वो x square plus one by x square की है। मुझे क्या चाहिए, मुझे तो एक्स की पावर फोर चाहिए थी, यानी वापस मुझे इसका होल स्क्वायर करना पड़ेगा। बोलो ठीक है, जैसे ही मैं इसका होल स्क्वायर करूंगा तो क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा x की power four plus one by x की power four equals to forty eight का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस टू। अब आप यहां पर ध्यान से देखेंगे और सॉल्व करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन बहुत इजीली बन जाएगा। 48 का होल स्क्वायर कितना होता है, तो ये होता है टू थ्री जीरो फोर, दो हज़ार तीन सौ चार माइनस टू, तो आंसर कितना हो जाएगा टू थ्री जीरो टू, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला यूज हुआ है दो बार, ठीक है, सेम फॉर्मूला दो बार लगाना है तो आपको एक्स की पावर फोर मिल जाएगी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, आपको सिंप्लीफाई करना है दिस। अब ये सिंप्लीफाई वाले क्वेश्चन बड़े इजी होते हैं। एक्स की पावर नाइन, ये फाइव, ये माइनस फोर, ये जीरो, ये माइनस सिक्स, तो कुछ नहीं करना है। हमें पता है ए की पावर एन इंटू ए की पावर एम इंटू ए की पावर पी में क्या होता है, तो ये हो जाता है ए की power n plus m plus p, ठीक है। अब अगर इनमें से कोई नेगेटिव है तो वो नेगेटिवली ऐड हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की power nine plus five minus four plus zero minus six, ठीक है। तो एक्स की पावर कितनी बनेगी, तो देखो ये हो गया दस, तो दस में से ये गया नौ, एक और चला जाएगा चार, तो फाइनली बचेगा एक्स की पावर फोर। एक्स की पावर फोर यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, a plus b equals to eleven, a into b equals to thirty five. आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालेंगे, तो देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पर क्या समझना है। सबसे पहले हम यहाँ पर ए स्क्वायर की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। A square plus b square, इसका होल स्क्वायर कर देते हैं, तो a square plus b square equals to ये क्या बनेगा, तो ये बनेगा eleven square minus two into a b, A b यानी थर्टी फाइव, ठीक है। यहाँ प्लस टू ए बी आता हो, इक्वल टू के उधर माइनस टू ए बी हो जाएगा, वो मैंने सीधा सीधा लिख दिया। तो ये कितना हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका वन ट्वेंटी वन माइनस सेवेंटी। तो फाइनली ये कितना आएगा, तो ये आ जाएगा आपका सत्तर माइनस कर दीजिएगा तो ये आ जाएगा फिफ्टी वन। बोलो ठीक है। तो ये किसकी वैल्यू हो गई, A square plus B square की। अभी मुझे वापस इसका होल स्क्वायर करना है, तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus two A square B square को उधर माइनस कर दूंगा, तो ये हो जाएगा इक्यावन का square minus two into A square B square या ए इंटू बी का होल स्क्वायर, तो ए इंटू बी का होल स्क्वायर यानी थर्टी फाइव का होल स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई होगी। चलो मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फिफ्टी वन का होल स्क्वायर कितना होता है, तो ये होता है टू सिक्स जीरो वन माइनस पैंतीस का होल स्क्वायर कितना होता है, तो ये होता है वन टू टू फाइव, ठीक है, चार तिया बारह और पच्चीस किया जाएगा, इंटू कर देंगे तो ये हो जाएगा टू फोर फाइव जीरो, माइनस कर देना इन दोनों को, कितना मिलेगा वन फिफ्टी वन मिल जाएगा आपको। सिंपली आंसर ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि बहुत ही सिंपल विद इन वन मिनट के अंदर ये सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और है, आप चाहो तो वैल्यू पुटिंग से भी काम कर सकते हो कि सपोज आपने कुछ वैल्यू ऐसी रख के देख ली जहां पर ये सेटिस्फाई हो गया, ठीक है। जैसे आप सोच कर देखो कि सात इंटू पाँच सेवन फाइव से थर्टी फाइव होता है, पर ये बारह हो रहा है, ये ग्यारह हो रहा है, सात और पाँच ग्यारह बारह होता है, ये तो ग्यारह हो रहा है। तो जब वैल्यू पुटिंग से ना हो तब तो यहाँ पर आप बिल्कुल इस तरीके से ही करो, बट पहला ऑप्शन मैं ये प्रेफर करता हूँ कि आप यहाँ पर वैल्यू पुट करके देख लिया करो, ठीक है। अगर वैल्यू पुट नहीं हो रही है एक दो बार में तो फिर आप प्रॉपर जो मेथड है उस पर आ जाओ। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus y equals to thirty six और इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। अब यहाँ पर ज़्यादा दिमाग ना लगाइए, दो मिनट सोच कर देखिए कि अगर मैं इसे तोड़ कर लिख दूं, तोड़ कर क्या मतलब कि भाई A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B होता है, यही होता है। तो ए प्लस बी को अगर मैं ऐसा लिख दूं, ए प्लस बी का मतलब क्या होगा, एक्स माइनस ट्वेंटी सेवन ये हो गया A plus y minus nine, sorry x minus nine ये हो गया B, A plus B into A minus B, A क्या है x minus twenty seven minus B का मतलब ये वाला टर्म नेगेटिव में आ जाएगा यानी माइनस एक्स प्लस नाइन। अब आप ध्यान से देखोगे तो आपको यहां से क्या पता चलेगा, सॉरी ये y है, ठीक है, क्वेश्चन में इसको ठीक कर लेना, ये y है, क्वेश्चन में इसको जरा ठीक कर लीजिएगा, ओके। तो यहां से आपको क्या पता चलेगा, यहां से आपको ये पता चलेगा कि ये बन जाएगा x plus y minus thirty six into ये बन जाएगा x प्लस वाई और यहां पर बन जाएगा माइनस का अट्ठारह। X प्लस वाई की वैल्यू आपको पता है थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा जीरो। अब जीरो के साथ आप कुछ भी मल्टीप्लाई करते रहें आंसर कितना आएगा, जीरो ही आना है, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। मुझे नहीं लगता इसमें आपको किसी को भी कोई भी तकलीफ हुई होगी इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या बोला है, x plus one by x equals to three बोला है, x cube sorry y plus one by y equals to three बोला है, y cube plus one by y cube plus two, इसकी वैल्यू आपको बतानी है।
आपको पता है अगर ये k है तो क्यूब की वैल्यू क्या होती है, ये होती है k cube minus three k, यही होती है। के क्यूब का मतलब कितना होता है, तीन का क्यूब सत्ताईस होगा, माइनस थ्री इंटू थ्री कितना होगा, नाइन होगा। तो फाइनली बचेगा कितना, अट्ठारह। अट्ठारह में दो और ऐड कर दीजिएगा, कितना बन जाएगा, बीस बन जाएगा। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल देखिए क्या लिखा हुआ है, A square plus B square plus C square minus इतना divided by A B minus B C minus C equals to minus of two. और एक कंडीशन और दी है कि A plus B equals to five C. चलिए अब इसे कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, हम थोड़ा सा यहाँ पर दिमाग लगा सकते हैं। देखो कितने वेरिएबल हैं, तो आप बोलोगे सर तीन वेरिएबल हैं, ए बी और सी। नंबर ऑफ इक्वेशन कितनी है, दो नंबर ऑफ इक्वेशन है, यानी किसी एक की वैल्यू को मैं कुछ अज्यूम कर सकता हूँ, किसी एक की वैल्यू को मैं कुछ अज्यूम कर सकता हूँ। मैं काम करता हूँ बी को इक्वल टू जीरो कर देता हूँ, ध्यान से देखते रहिएगा, बी को इक्वल टू जीरो कर देता हूँ। बी को इक्वल टू जीरो करने से क्या होगा, बी जीरो हो गया तो ए की वैल्यू सीधा सीधा फाइव सी हो जाएगी, A equals to five C हो जाएगा। और यहाँ से बी और सी की वैल्यू निकालना आसान हो जाएगा, ए और सी की वैल्यू निकालना, ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो बचा क्या ऊपर A square plus C square minus this, यानी A square plus C square minus one zero two four divided by minus of A C equals to minus two. A C को उधर मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ए की जगह फाइव सी रखेंगे तो कितना आएगा, twenty five C square plus C square minus one zero two four equals to twice of A C. A की जगह वापस सी रख लीजिएगा, तो सी को जब मैं रखूंगा तो फाइव सी इंटू सी हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा टेन सी स्क्वायर, ये हो जाएगा twenty six C square minus one zero two four equals to ten C square. एक तरफ ले आइएगा सी सी स्क्वायर को, तो ये कितना हो जाएगा fourteen C square equals to one zero two four. बोलो बात समझ में आ गई सभी को यहाँ पर? मेरे ख्याल से यहाँ तक भी किसी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सॉरी, जब ये इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटीन से जब हम इसे डिवाइड कर देंगे तो सी स्क्वायर की वैल्यू कितनी बन जाएगी, तो ये आपसे चार से काट लीजिएगा, चार से काटेंगे तो बत्तीस और चार बचेगा, बत्तीस को और काट लीजिएगा आठ बचेगा, तो सी स्क्वायर की value sorry sixty four, sixty four बचेगा, सॉरी सिक्सटी फोर बचेगा, तो सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट हो जाएगी। जैसे ही आपको सी की वैल्यू मिल गई, अब आप यहाँ से ए की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। ए कितना है, five into eight, five into eight is forty, तो ए की वैल्यू भी आपकी कितनी आ गई, आठ पंजे चालीस, पूछा क्या था, find the value of c. अच्छा, सी की वैल्यू ही पूछी थी तो आपके पास आठ तो आ चुका था पहले ही, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने ये देखा कि नंबर ऑफ वेरिएबल कितने हैं और नंबर ऑफ इक्वेशन कितनी है। तीन वेरिएबल थे, दो इक्वेशन थी, तो किसी एक की वैल्यू को मैं अपनी तरफ से कुछ भी मान सकता था। सो मैंने बी को मान लिया जीरो, ठीक है। आप चाहो तो ए को जीरो मान सकते थे, आप चाहो तो सी को जीरो मान सकते थे। यहाँ तक मेरे ख्याल से किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आप सी को जीरो मानते तो क्या होता, A equals to minus of B हो जाता, ठीक है। मेरे ख्याल से तब भी काफ़ी आसानी से सॉल्व हो जाता। तो ये डिपेंड करता है कि आप किसे क्या मान रहे हो। मैंने बी को माना है, आप सी को मान सकते थे जीरो, आप ए को मान सकते थे जीरो। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, P plus Q equals to six है, P into Q equals to four है, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। अब आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए कि P cube plus Q cube equals to P plus Q into P plus Q का whole square minus thrice of P Q. ये फॉर्मूला अगर आपको पता है तो बहुत इजीली आप ये क्वेश्चन बना ले जाएंगे। P plus Q कितना है, सिक्स है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स माइनस चार तिया बारह हो जाएगा, बोलो ठीक है। चौबीस से माइनस कर दीजिएगा तो सिक्स इंटू ट्वेंटी फोर आपका सही आंसर हो जाएगा, बोलो ठीक है। मल्टीप्लाई करते आप सभी को आता है तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई तकलीफ होगी। वन फोर्टी फोर सीधा सीधा आंसर आप बता सकते हैं, ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x equals to under root five minus two upon under root five plus two. आपको निकालना है x square plus one by x square की वैल्यू, ठीक है। चलो निकालने की कोशिश करते हैं। मुझे अगर एक्स स्क्वायर मिल जाए तो वन बाई एक्स स्क्वायर निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। देखो यहाँ से क्या करूंगा ना मैं, एक्स को रैशनलाइज कर लूंगा, इसे रैशनलाइज कर लूंगा। रैशनलाइज करूंगा तो नीचे तो वही बनेगा, ऊपर बन जाएगा इसका होल स्क्वायर, यानी रूट फाइव माइनस टू का होल स्क्वायर अपॉन में वन आ जाएगा। मैंने इसे रैशनलाइज किया है, जिसे नहीं समझ में आया है भैया, बचपन में करते थे ना रूट फाइव, और यहाँ पर अगर प्लस टू था तो इसमें माइनस टू करते थे नीचे और ऊपर भी, तो रूट फाइव माइनस टू ऊपर भी मल्टीप्लाई करते थे, तो रैशनलाइज करेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी आपकी सिंपली इसका स्क्वायर कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा पाँच और चार नौ माइनस फोर रूट फाइव, ठीक है। तो यहां से मैं बता सकता हूं कि अगर x की वैल्यू इतनी है तो x स्क्वायर कितना होगा, x स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी, तो बस इसका होल स्क्वायर करते जाइए। A square plus B square minus two A B, A square का मतलब एटी वन, बी स्क्वायर का मतलब eighty, minus two A B का मतलब नौ, नाइन एट ज़ा, नाइन फोर ज़ा thirty six into two seventy two root five. बोलो ठीक है। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो कितना आएगा, one sixty one minus seven seventy two root five, ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर और वन बाई एक्स स्क्वायर कितना आएगा तो ये आ जाएगा one sixty one plus seventy two root two, दोनों को ऐड करेंगे तो वन सिक्सटी वन और वन सिक्सटी वन ऐड हो जाएगा, यानी x square plus one by x square की वैल्यू कितनी होगी तो बड़े नंबर का दुगना यानी टू यहाँ आ जाएगा, टू यहाँ आ जाएगा, थ्री, थ्री ट्वेंटी टू आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। बोलो ठीक है, रैशनलाइज किया, आप चाहो तो यहाँ से भी कर सकते थे कि अगर x इतना है तो वन बाई एक्स कितना होगा, तो वन बाई एक्स हो जाएगा nine plus four root five, तो x plus one by x कितना हो जाएगा तो एटीन हो जाएगा, x plus one by x equals to eighteen हो जाएगा। ठीक है, तो अब आप यहाँ से भी इसे निकाल सकते थे कि कुछ नहीं करना था, फिर सीधा आपको 18 का स्क्वायर माइनस टू कर देना था, तो भी आपका ये आंसर आ जाता सिंपली। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, सिंप्लीफाई, इसे सिंप्लीफाई करना है, this plus this minus this, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। X plus three y plus three x minus six minus x minus five, ठीक है, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, थ्री एक्स और माइनस थ्री वाई और माइनस वाई, तो ये हो जाएगा टू वाई, ये हो जाएगा प्लस थ्री एक्स और ये बचेगा माइनस का सिक्स, तो ये आपका सही आंसर होगा three x two y minus six, option D हमारा सही आंसर होगा। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x square plus two x plus y square upon x cube minus five x square if this equals to five. बढ़िया सवाल है, थोड़ा सा अच्छा सवाल है, इसे ध्यान से देखो करना कैसे है। अगर आप इस पूरी इक्वेशन को, इस वाले को, इसे सिंप्लीफाई करना है, इस पूरे को अगर आप x से डिवाइड कर दो, ऊपर और नीचे दोनों तरफ, ठीक है, न्यूमरेटर में भी x से डिवाइड करो, डिनोमिनेटर में भी x से डिवाइड करो, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा x plus two plus y square upon x. नीचे क्या बन जाएगा, नीचे बन जाएगा x square minus five x. अब आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा x plus y square by x की वैल्यू तो फाइव उसने खुद दे रखी है, तो फाइव प्लस टू तो यही हो गया upon x square minus five x. X square minus five x कहाँ से निकलेगा, इसे थोड़ा सा सॉल्व करो, एलसीएम ले लोगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा x square plus y square equals to five x, यही बनेगा। फाइव एक्स को इधर ले आना, वाई को इक्वल टू के उधर कर देना, तो ये हो जाएगा x square minus five x equals to minus of y square. तो इतने की value minus of y square है, तो यहाँ पर इसकी जगह मैं लिख दूंगा माइनस ऑफ वाई स्क्वायर। तो फाइनली आंसर क्या हो जाएगा, minus of seven upon y square, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन था, कुछ भी ऐसा नहीं था जो आपसे नहीं बनता। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, a plus b equals to five है, a into b equals to six है, तो three a, a square plus b square. देखो a square plus b square कैसे निकालोगे? A square plus b square निकालने का बहुत सिंपल सा तरीका है, ए प्लस बी का whole square minus twice of a b, यही लगते हैं हम लोग। तो चलो three into A plus B का होल स्क्वायर यानी पांच का स्क्वायर पच्चीस minus two into A B का मतलब छह दूनी बारह, माइनस करोगे कितना आएगा तेरह, तेरह इंटू तीन थर्टी नाइन हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। बोलो ठीक है, क्लियर है सभी को? मेरे ख्याल से इसमें भी किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, a plus b plus c equals to six, a square plus b square plus c square equals to fourteen, a b plus b c plus c equals to eleven, what is the value of a cube plus b cube plus c cube minus three A B C. ये रहा आपका क्वेश्चन, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। अब जो दिया हुआ है उसी में से कुछ ना कुछ जुगाड़ तुगाड़ करके निकालना पड़ेगा आपको। देखो इतने की वैल्यू होती कितनी है, ये फॉर्मूला है सीधा सीधा आपको पता होना चाहिए, a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. ठीक है, इसके तीन फॉर्मूले और होते हैं, वो मैंने आपको algebra के, अ, थ्योरी वाले से, अ, वीडियो में बताए हुए हैं। ठीक है, तो उन्हें वहां से जाके आप देख सकते हो। चलो a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c A, a plus b plus c कितना दिया हुआ उसने, सिक्स दिया हुआ है। A square plus b square plus c square कितना दिया, चौदह दिया है। माइनस अगर कॉमन निकाल लूँ तो ये a b plus b c plus c a है, कितना ग्यारह, तो माइनस ग्यारह कर लीजिएगा, तो ये कितना बचेगा सिक्स इंटू थ्री, छः तिया अट्ठारह हमारा सही आंसर हो जाएगा। एकदम सिंपल क्वेश्चन था, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए भी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, एक्स के की power four plus one by k की पावर फोर इक्वल्स टू this, तो k cube plus one by k cube कितना होगा। कुछ नहीं करना है आपको, बस इतना पता होना चाहिए कि अगर मैं पीछे जाऊंगा तो क्योंकि मैंने यहाँ से दो माइनस किया होगा तो मुझे इसमें दो ऐड करना पड़ेगा, तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा k square plus one by k square equals to under root of one forty nine, one ninety four plus two. ठीक है, one forty nine plus two, one, one ninety, sorry, one ninety four plus two, one ninety six हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स यानी चौदह, तो k square plus one by k square कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। अभी मैं एक स्टेप और वापस जाऊंगा तो k plus one by k कितना होगा, तो ये हो जाएगा under root of fourteen plus two. बोलो ठीक है, सोलह सोलह का अंडर रूट चार होता है तो ये हो जाएगा चार। अब यहां से इसकी वैल्यू निकालना तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर इतना दिया है तो इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है m cube minus three m, है ना। तो चार का क्यूब कितना होगा, चार का क्यूब हो जाएगा चौंसठ माइनस चार तिया बारह, आंसर कितना हो जाएगा फिफ्टी टू, फिफ्टी टू यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको आगे जाने के अलावा पीछे आते भी आना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by x equals to eight दिया हुआ है, तो फाइव अपॉन दिस की वैल्यू क्या होगी। अब यहाँ पर छोटी सी बात समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ऊपर x नहीं है, तो हम ऊपर और नीचे दोनों जगह x से डिवाइड नहीं कर सकते। तो क्या करना है, हम थोड़ा सा यहाँ पर सोचने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यार अगर मैं इसको थोड़ा बहुत मैनिपुलेट करूँ तो यहाँ से कुछ ये निकल सकता है। जैसे इसको अगर मैं थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो ये हो जाएगा x square plus one equals to eight x, या मैं इसे x square minus eight x plus one equals to zero बोल सकता हूँ। अगर इतने की वैल्यू जीरो है तो इसमें से क्या मैं इसे x square minus eight x plus one plus one लिख सकता हूँ। बेसिकली मैंने दो को तोड़ दिया वन प्लस वन में, इतने की वैल्यू तो जीरो है, तो फाइव अपॉन वन बचेगा। फाइव अपॉन वन कितना होता है बेटा, फाइव होता है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखो अगर ऊपर एक्स होता तो मैं सोचता ऊपर नीचे एक्स स्क्वायर होता या कुछ ऐसा होता तो मैं ऊपर नीचे एक्स से डिवाइड करने की सोचता, बट ऐसा कुछ भी नहीं था, तो जो भी था मुझे उसी में सॉल्व करना था। ठीक है, तो ऐसा आंख बंद करके हर बार नहीं करना ये कि कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन देखा तो ऊपर और नीचे दोनों तरफ एक्स से डिवाइड कर दिया। थोड़ा सा देख लो एक्स है नहीं है, नहीं है तो फिर कहीं ना कहीं इसी तरीके से हमें उसे सॉल्व करना पड़ेगा। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, k plus one by k equals to three होता है, तो k cube plus one by k cube क्या होगा। सबको पता है अगर ये m है तो ये m cube minus three m होगा। आंसर आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा, वैसे तो अट्ठारह होगा, सबको पता होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, four a plus five upon a plus five equals to fourteen. आपको वैल्यू निकालनी है sixteen a square plus twenty five by a square की। देखो भाई ये है फोर ए, इसका स्क्वायर आपको यहाँ दिख रहा है, ये है फाइव अपॉन ए और five twenty five by a square, इसका स्क्वायर आपको यहाँ दिख रहा है। सीधी सी बात है कि four a plus five by a equals to ये प्लस पांच को उधर कर देना तो हो जाएगा नौ। आपको इसका होल स्क्वायर करना पड़ेगा तो आपको ये इजीली मिल जाएगा। चलो होल स्क्वायर करते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, ठीक है, इक्वल्स टू एटी वन हो जाएगा। ए से ए कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस उधर माइनस कर दीजिएगा तो फाइनली इसका आंसर कितना हो जाएगा, फोर्टी वन इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, इसे अगर आप समझ गए होंगे तो मेरे ख्याल से अब आपको तकलीफ नहीं होगी इस टाइप के क्वेश्चंस में। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x minus one by x की वैल्यू तेरह है और आपको निकालना है पावर फोर। बहुत ही बड़ा नंबर नहीं हो गया, ठीक है कोई बात नहीं, डरने की जरूरत नहीं है, अपन इसको बिल्कुल आराम से सॉल्व कर सकते हैं। देखो यूनिट डिजिट सबके अलग है, तो कहने का मतलब यह है कि यूनिट डिजिट से काम निकल सकता है। चलो इसका स्क्वायर करते हैं, तो x square plus one by x square कितना होगा? तेरह का स्क्वायर होता है one sixty nine, one sixty nine plus two, one sixty nine plus two कितना होगा? तो वन सेवेंटी वन होगा। बोलो ठीक है। फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो जब इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा? तो देखो वन का स्क्वायर वन होता है और उसमें माइनस टू करना पड़ेगा, तो ग्यारह में से दो गया तो नौ बचेगा, यानी यूनिट डिजिट में कहीं ना कहीं नाइन आएगा। क्या कर रहा हूँ समझना जरा बात को। X की power four plus one by x की power four equals to one seventy one का होल स्क्वायर माइनस टू, ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि सर यहाँ पर प्लस किया था, यहाँ पर माइनस क्यों कर रहे हो? भाई जब प्लस किया था तब ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा था, तो माइनस टू ए बी आया था तो इक्वल टू के उधर जाके प्लस टू ए बी हो जाता था। अभी ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर करना पड़ रहा है, तो जब प्लस टू ए बी आएगा इक्वल टू के उधर माइनस टू ए बी हो जाएगा, इसलिए माइनस टू किया है। बोलो ठीक है। इसका स्क्वायर करोगे तो वन का स्क्वायर वन होता है, यूनिट डिजिट तो वन आएगा, माइनस टू, तो पीछे जो भी नंबर होगा ये वन अपने आप को ग्यारह बनाएगा, ग्यारह में से दो गया तो नौ बचेगा, यानी यूनिट डिजिट तो नौ बचेगा। ऑप्शन डी हमारा इकलौता ऐसा आंसर है जिसमें आपको यूनिट डिजिट नौ मिल रहा है। अब कोई बोलेगा कि सर अगर ऑप्शन में मुझे यहाँ पर भी नौ हो जाता या यहाँ पर भी नौ हो जाता तो क्या करता? तो भाई मजबूरन आपको ये पूरा सॉल्व करना पड़ता, उसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता था और आप भी कुछ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x equals to root three plus two root two, और आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि अंडर रूट इतना कितना होगा, तो यहाँ पर भी अंडर रूट लगेगा। अब ये किसी ना किसी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होगा, तो ये होगा a plus a square plus b square plus two a b का। ठीक है, इसको छोड़ो, इसको पकड़ो, टू तो टू यहाँ पर है, ए बी में केवल रूट टू है, बी की वैल्यू नहीं समझ में आ रही है, वन अज्यूम कर लें तो मुझे पता चले आएगा कि ए की वैल्यू अगर रूट टू ले रहा हूँ और बी की वैल्यू अगर वन लेता हूँ तो ये जो पूरा का पूरा नंबर है ये कहीं ना कहीं रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर मुझे दिखाई दे रहा है। तो अंडर रूट एक्स कितना हो जाएगा, इसका अंडर रूट, तो अंडर रूट एक्स हो जाएगा रूट टू प्लस वन। बोलो ठीक है, ये हो जाएगा अंडर रूट एक्स की वैल्यू। तो one by under root x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट टू माइनस वन हो जाएगी। तो x under root x minus one by under root x कितना हो जाएगा, तो इसको माइनस कर देना भैया। जैसे ही माइनस करोगे तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा। तो under root x minus one by under root x कितना हो जाएगा, तो टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल और आसान से सवाल हैं ये। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by x equals to minus two, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था कि अगर x plus one by x equals to minus two आए, समझ जाना x की वैल्यू माइनस वन है। बस यहाँ पर माइनस वन रखना है, माइनस वन की पावर ऑड तो माइनस वन रहेगा, माइनस वन की पावर ऑड चाहे पावर नेगेटिव में ही क्यों ना हो रहेगा तो माइनस वन, माइनस वन की पावर इवन तो प्लस वन हो जाएगा और माइनस वन की पावर इवन तो प्लस वन हो जाएगा। बोलो ठीक है, आंसर कितना हो जाएगा, जीरो, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, बोल रहा है x minus y equals to one है और x square plus y square equals to forty one है, then find the value of x plus y. X plus y की वैल्यू कितनी होगी? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई ज्यादा तीन तूफान आपको करने की जरूरत नहीं है। आप बस इतना समझिए कि अगर मुझे x प्लस वाई की वैल्यू निकालनी है तो मैं कैसे निकाल सकता हूं, ठीक है, कैसे निकाल सकूंगा मैं? तो आप खुद दो मिनट सोच कर देखिए, अगर मैं under root x minus y का होल स्क्वायर कर दूं तो क्या मिलता है? तो मुझे मिलता है x square plus y square minus two a b, but minus two a b की जगह मुझे प्लस फोर ए बी करना पड़ेगा, तब तो वो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बन पाएगा, और होल स्क्वायर हटाकर मैंने यहाँ पर अंडर रूट लगा दिया है। तो ये लो हो गया क्वेश्चन, ये हो गया कितना one plus four into a b का मतलब क्या होगा, फोर इंटू ए बी। अच्छा यहाँ पर मुझे अभी ए बी भी निकालना पड़ेगा, ठीक है, चलो पहले ए बी निकाल लेते हैं, इसका होल स्क्वायर कर देते हैं। X square plus y square minus two x y equals to कितना आएगा, तो ये वन आएगा। इतने की वैल्यू फोर्टी वन दी हुई है, minus two x y equals to one आएगा। इधर उधर कर लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि फोर्टी की वैल्यू है टू एक्स वाई, तो ऑब्वियसली एट्टी की वैल्यू होगी फोर एक्स वाई। तो बस यहां से उठाकर इसे यहाँ पर रख दीजिएगा एट्टी और वन, कुल मिलाकर हो जाएगा एट्टी वन। तो x plus y equals to under root eighty one, जिसकी वैल्यू होती है नौ, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है, तो यहाँ पर पहले ए बी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। ए बी का मतलब एक्स वाई, ए बी लिख दिया सॉरी मैंने, एक्स वाई, ठीक है। चलो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus y plus z equals to zero, इसकी वैल्यू निकालनी है। इसमें आप ध्यान से देखोगे ऊपर एक्स स्क्वायर है, नीचे वाई जेड है, नीचे एक्स नहीं है। अगर मैं नीचे एक एक्स दे दूं तो ऊपर एक्स का क्यूब हो जाएगा, नीचे यहाँ पर वाई दे दूं तो यहाँ पर वाई का क्यूब हो जाएगा, नीचे यहाँ पर जेड दे दूं तो यहाँ पर जेड का क्यूब हो जाएगा। अब आपको पता है कि x cube plus y cube plus z cube, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम हो चुका है, तो x cube plus y cube plus z cube upon x y z कितना होगा। तो आपको ये पहली बात तो ये पता होना चाहिए कि अगर x plus y plus z equals to zero है तो x cube plus y cube plus z cube equals to three x y z होता है। और अगर आपको ये पता है तो इसकी जगह पर थ्री एक्स वाई जेड लिखकर डिवाइड करेंगे एक्स वाई जेड से, तो आंसर कितना आएगा, तीन आएगा। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है। अगेन वेरी सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ही बढ़िया सिंपल सवाल। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा है, what is the possible value of this if A square plus B square plus C square is this and A B plus B C plus C equals to eight. इसकी पॉसिबल वैल्यू क्या होगी? अब देखो इसकी पॉसिबल वैल्यू निकालना कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं है, ठीक है, इतना कठिन काम भी नहीं है इसकी पॉसिबल वैल्यू निकालना। कैसे निकालेंगे? तो देखो सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा कि अगर मैं किसी तरीके से a plus B plus C की वैल्यू निकाल पाया, अच्छा a plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square plus C square plus twice of A B plus B C plus C, यही होता है, है कि नहीं? अगर मैं यहां से स्क्वायर हटा दूं तो ये अंडर रूट आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? और आपको a plus B plus C का होल स्क्वायर भी पता है और a b plus b c plus c a का भी पता है वैल्यू, तो बस यहाँ पर रख दो, कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अंडर रूट इतने की वैल्यू है नौ प्लस टू इंटू इतने की वैल्यू है आठ। बोलो ठीक है, आठ दूनी सोलह, सोलह और नौ, सोलह और नौ कितना हो जाएगा? छब्बीस हो जाएगा मेरे ख्याल से। तो under root twenty six, sorry आठ दूनी सोलह, A into B into C, ठीक है, आठ दूनी सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, सॉरी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ये हो जाएगा। तो ये आ जाएगी आपकी A plus B plus C की value under root twenty five यानी फाइव। जैसे ये पता चल गई तो अब आपको इसकी वैल्यू पता है, पांच में से तीन गया तो दो बचेगा, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आई? इसकी वैल्यू पांच है, पांच में से तीन गया दो बचा, सिंपल क्वेश्चन। अगले सवाल की ओर चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by x equals to fourteen दिया हुआ है, what will be the value of x square minus one by x square. भाई बड़ा बढ़िया सा सवाल है, क्यों? क्योंकि जब मैं इसका होल स्क्वायर करूंगा तो आपको पता है कि आपको मिलेगा x square plus one by x square equals to something, x square minus one by x square नहीं मिलेगा। X square minus one by x square निकालने का तरीका क्या है? तो सबसे पहले तो इसका तरीका जानो, ये है x plus one by x into x minus one by x. सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरी बात ये भैया कि अगर मुझे ये निकालना है प्लस वाले से कि x plus one by x equals to k है, तो x minus one by x कितना होगा, तो आपको ये पता होना चाहिए under root k square, k square minus four पर आप ऐसे निकाल सकते हैं। तो बस बात समझ में आ गई होगी। चौदह का स्क्वायर कितना होता है, one ninety six minus four कर लीजिएगा तो अंडर रूट वन नाइन्टी टू। बोलो ठीक है, अंडर रूट वन नाइन्टी टू का मतलब क्या होता है? अंडर रूट वन नाइन्टी टू का मतलब होगा कि ये हो जाएगा sixty four into three, sixty four into three का मतलब आठ रूट तीन ऐसा। तो ये आ जाएगा आपका x minus one by x. अब आपके पास x plus one by x की वैल्यू है चौदह, x minus one by x की वैल्यू है इतनी, दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे मनचाही वैल्यू मिल जाएगी जो कि होगी चौदह इंटू एट रूट तीन। बोलो ठीक है, बात समझ में आई। आंसर होगा कितना, वन, सॉरी एक सौ बारह रूट तीन। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई, एक सौ बारह रूट तीन यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। तो बस आपको ये बात पता होनी चाहिए। दूसरा, इसका रिवर्स केस भी ध्यान रखना, कभी अगर आपको x minus one by x equals to k दिया है और आपसे x plus one by x पूछ लिया तो क्या करोगे, तो under root k square plus four, ये वैल्यू होती है आपकी माइनस से प्लस पर, और ये वैल्यू होती है प्लस से माइनस पर। ठीक है, नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, k की power four plus one by k की power four equals to forty seven, तो के क्यूब निकालना है। अब देखो यहाँ से तो निकल नहीं सकता, तो पहले इसको के स्क्वायर पर लेके आते हैं। K square plus one by k square कितना होगा, तो अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर दो घटा होगा तो दो जोड़ देंगे, तो under root forty nine, under root forty nine यानी सेवन हो जाएगा। फिर k plus one by k पर लाने के लिए क्या करेंगे, तो under root seven plus two करना पड़ेगा। बोलो ठीक है, यहाँ पर दो घटा होगा तो दो जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब इतने की वैल्यू आपको पता है, इसकी वैल्यू निकालना है, कैसे निकालोगे, थ्री का cube minus three into three, twenty seven minus नौ बराबर अट्ठारह हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो सेकंड्स के क्वेश्चन है ये, बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाने चाहिए। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, बोल रहा है simplify the form of this, इसको सिंप्लीफाई करना है। अब आप अगर ध्यान से देखोगे तो इसको सिंप्लीफाई करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये बेसिकली क्या है, ये है ए प्लस बी का whole square, sorry whole cube, plus ये है ए माइनस बी का होल क्यूब। ऐसे ही समझे हम, ए प्लस बी का होल क्यूब और ए माइनस बी के होल क्यूब में क्या डिफरेंस आएगा, तो देखो ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, a cube plus b cube, ठीक है, plus three a b into a plus b, plus यहां पर क्या बनता है, तो ये बनता है a cube minus b cube minus three a b into a minus b. जब आप थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये कैंसिल हो जाएगा और बीच में कुछ एक ये वाला टर्म, ए वाला टर्म भी आपस में कैंसिल हो जाएगा, ये वाला टर्म भी आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो बच क्या जाएगा, ए क्यूब और a cube, two a cube बच जाएगा और साथ में आपका बच जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर और थ्री ए बी स्क्वायर, तो कुल मिलाकर ये बच जाएगा सिक्स ए बी स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पर दिक्कत यह है कि अभी हमने x को a मान लिया था और b की वैल्यू टू वाई है, तो यहाँ पर टू वाई रखना पड़ेगा, है ना। तो ये हो जाएगा six x cube, sorry two x cube, two x cube plus six into x into two y, two y का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर। ठीक है, तो छह चौका चौबीस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two x cube plus twenty four x y square. ये हमारा सही आंसर होगा, यानी ऑप्शन ए ही हमारा सही आंसर होगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी आपको। इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिख लोगे तो ज़्यादा क्लियर समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैंने छोटे में ही निपटा दिया क्योंकि ऑब्वियसली ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस में हम। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, a minus b equals to two दिया हुआ है, a cube minus b cube equals to eighty दिया हुआ है, find the value of a b. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम ए बी की वैल्यू निकाल लेंगे। भाई a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है? A cube minus b cube का फॉर्मूला होता है a minus b into a minus b का whole square plus three a b. ये फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सिर्फ a square plus b square minus a b या a square plus b square plus a b वाले फॉर्मूले से काम नहीं चलेगा, ये भी पता होना चाहिए। तो चलो अब यहाँ पर आपके पास सारी वैल्यू है, ए बी की वैल्यू आपको निकालनी है। ये कितना है, अस्सी है, ए माइनस बी टू है, दो का स्क्वायर चार होता है, प्लस थ्री ए बी। बोलो ठीक है, ये कटेगा चालीस, चालीस में चार माइनस होगा तो छत्तीस बचेगा, छत्तीस बराबर थ्री ए बी, तीन से और काट लीजिएगा, बारह बराबर ए बी हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। बोलो ठीक है, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस क्वेश्चन में भी। चलो अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखो क्या लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, select the correct algebraic expression. आपको बस सही एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन निकालनी है। अब यहाँ पर आप हर एक को सॉल्व करते बैठो और निकाल लेना। तो देखो यहाँ पर क्या दिया है, a b minus a minus b one, ठीक है, तो ए बी आ जाएगा, माइनस ए बी आ जाएगा, माइनस बी भी आ जाएगा और प्लस वन आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से पहली वाली इक्वेशन ही सीधी सीधी सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है, पहली वाली इक्वेशन ही सीधी सीधी सेटिस्फाई हो रही है, तो मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई तकलीफ होनी चाहिए। ठीक, बात समझ में आ गई। वैसे भी यहाँ पर करोगे तो obviously a square b square के टर्म्स में आएगा, यहाँ पर करोगे तो ए और बी माइनस में आएगा, यहाँ पर भी करोगे तो ए और बी माइनस में आएगा, जबकि यहाँ पर पॉजिटिव में है, तो बाकी तीन तो अपने आप ही गलत निकल के आ रही है यहाँ से। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x square plus y square plus z square equals to x y plus y z plus z x. ठीक है, एक्स की वैल्यू वन है। इस टाइप की सिचुएशन में भाई ज्यादा दिमाग मत लगाया करो, कभी भी ये सिचुएशन दिखाई दे समझ जाना x equals to y, y equals to z है। ठीक है, बस यहाँ पर ये कर लो और एक्स की वैल्यू वन बोली है तो सबकी वैल्यू वन हो जाएगी, तो खत्म हो गया question. Ten plus ten into one की पावर फोर तो वन होगा, तो सबकी वैल्यू वन ही होगी, तो ten plus five plus seven divided by thirteen plus six plus three, ये कितना आ जाएगा बारह दस बाईस, और ये कितना हो जाएगा सोलह छः बाईस, आंसर हो जाएगा वन, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई, सिंपल क्वेश्चन था। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by two x equals to three है, तो इसकी वैल्यू निकालना है। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो एट एक्स क्यूब दिया है, ना कि one by eight x cube, तो ऑब्वियसली टू यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ पर नहीं। तो हम इस पूरी इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो ये हो जाएगा two x plus one by x equals to six. इसका होल क्यूब कर लो, काम खत्म हो जाएगा। होल क्यूब करोगे तो क्या आएगा, eight x cube plus one by x cube plus three into a b का मतलब two x into one by x into a plus b का मतलब two x plus one by x equals to छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह। इतने की वैल्यू हमको पता है कितनी होती है, छः होती है। यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा छः, छः इंटू छः छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो eight x cube plus one by x cube plus छत्तीस बराबर दो सौ सोलह, छत्तीस माइनस कर लीजिएगा, आपको आंसर कितना मिल जाएगा छत्तीस माइनस करने पर एक सौ अस्सी आपको आंसर मिल जाएगा। किसकी value, eight x cube plus one by x cube की। तो again simple question, option C हमारा सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x square minus two x y equals to eighty four और x minus y equals to ten दिया हुआ है, वाई की वैल्यू आपको निकालनी है। ठीक है, तो देखिए क्या ये सही में बहुत मुश्किल सवाल है, तो ऐसा दिख तो नहीं रहा मुझे, काफी सिंपल सी बात है। सीधी बात यह है कि अगर मैं इसका होल स्क्वायर कर दूं तो क्या मिलेगा, तो देखो इसका होल स्क्वायर करने पर मिलेगा x square plus y square minus two x y और इक्वल्स टू मिलेगा हंड्रेड। बोलो हाँ, जिसमें एक्स स्क्वायर और minus two x y, x square और माइनस टू एक्स वाई की वैल्यू उसने एटी फोर खुद दी हुई है, तो इन दोनों की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, एटी फोर लिख सकता हूँ। तो y square plus eighty four equals to hundred, ये भैया इसको माइनस कर लीजिएगा तो वाई स्क्वायर इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सोलह। तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार आ जाएगी, और मेरे ख्याल से यही पूछा था, वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ऑप्शन सी फोर। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x plus one by x equals to one दिया हुआ है और इसकी वैल्यू निकालनी है। देखो जब भी आपके सामने x plus one by x equals to one दिया हो, सबसे पहले तो ये समझ जाओ भाई कि यहां से सॉल्व करने पर x की cube equals to minus one मिलने वाली है। ठीक है, अब बस यहां से ही उसके सारे फैक्टर्स बनाए होंगे या इसी की पावर्स में कुछ यहां पर चढ़ा के लिखा होगा। जैसे इसे क्या लिख सकते हैं, x की पावर बारह को क्या लिख सकते हैं, x का क्यूब इंटू चार ऐसा लिख सकता हूं, प्लस x का क्यूब इंटू तीन ऐसा पावर में तीन लिख सकता हूं, प्लस x का क्यूब और फिर इसका स्क्वायर लिख सकता हूं, ये छह आ जाएगा, ये तो x का क्यूब है ही और ये वन हो जाएगा। बस इसकी जगह माइनस वन लिखना है, तो माइनस वन की पावर चार प्लस वन हो जाएगा, माइनस वन की पावर तीन माइनस वन रहेगा, माइनस वन की पावर दो प्लस वन हो जाएगा, माइनस वन की पावर कुछ नहीं माइनस वन रहेगा प्लस वन हो जाएगा। बोलो ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, ये आपस में कैंसिल हो गए, सॉरी ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, फाइनली बचेगा क्या, वन हमारा सही आंसर बचेगा। बोलो ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच टर्म्स हैं, तो एक दो तीन चार पाँच प्लस वन हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए। बोलो ठीक, जहां तक मुझे नहीं लगता आपको कोई भी तकलीफ होगी। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, x plus one by x equals to two. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको x plus one by x equals to two दिखाई दे, समझ जाना x की वैल्यू वन है और रख देना भैया x की वैल्यू वन, x की वैल्यू सॉरी x की वैल्यू वन में पावर आप कुछ भी चढ़ा लो तो ये तो वन ही रहेगा, प्लस ये भी वन ही रहेगा, आंसर कितना हो जाएगा दो, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। चलो अगले क्वेश्चन पर आओ।
अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। If for a non zero x x square plus seven x plus five equals to zero find the value of this. इसकी वैल्यू निकालनी है ना, पहले x plus one by x निकाल लें, यहाँ से x plus one by x निकाल लेते हैं, इसको इधर कर दो तो ये हो जाएगा five x square plus five equals to minus seven x, x divide कर देना और पाँच से चाहो तो इधर कॉमन लेके डिवाइड कर देना, तो ये बन जाएगा x plus one by x equals to minus seven by five. ठीक है, अब अगर ये के है तो हमें पता है कि इसकी वैल्यू क्या होती है, के क्यूब माइनस थ्री के, तो मुझे क्या लिखना है, माइनस सेवन बाय फाइव का होल क्यूब माइनस के क्यूब यानी थ्री इंटू के का मतलब माइनस सेवन बाय फाइव। बस इसको सॉल्व कर लेंगे, काम हमारा बन जाएगा। बोलो ठीक है, यहां तक मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं, इसको जरा सॉल्व कर लेते हैं। सात का क्यूब कितना होता है, थ्री फोर्टी थ्री, ठीक है, पांच का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा माइनस इंटू माइनस प्लस और सात दिया इक्कीस बट्टा पाँच। एलसीएम ले लीजिएगा तो इसे पच्चीस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसे भी पच्चीस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एलसीएम आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, ये तो माइनस का थ्री फोर्टी थ्री ही रहेगा, ये हो जाएगा इक्कीस इंटू पच्चीस, ठीक है, इक्कीस इंटू पच्चीस कितना होता है, तो इक्कीस इंटू पच्चीस हो जाएगा पाँच सौ और पाँच सौ पच्चीस, फाइव ट्वेंटी फाइव। माइनस कर लीजिएगा भाई इसको, वन ट्वेंटी एट आएगा माइनस करने पर, तो फाइनली one twenty eight upon one twenty five, ये answer, sorry one eighty two, I am really sorry, one eighty two, ये आंसर आपका होना चाहिए, one eighty two upon one twenty five, one twenty, one eighty two upon one twenty five, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी कि ऑप्शन डी हमारा सही आंसर क्यों है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, बोला है a by b plus b by equals to one है, तो a plus b equals to two है, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले इसे जरा ध्यान से देखना, यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूं तो a by b plus b by equals to one कहने का मतलब क्या होगा कि अगर मैं यहाँ पर एलसीएम ले लूँ तो ये हो जाएगा a square plus b square upon a b equals to one, one का स्क्वायर तो वन ही होता है, हालांकि स्क्वायर किया भी नहीं है, एलसीएम लिया बस, और ए बी को इधर मल्टीप्लाई कर दूं तो a square plus b square equals to a b, बोलो ठीक है। और यहाँ पर ए प्लस बी की वैल्यू उसने खुद ही मुझे दो दी हुई है, तो a cube plus b cube क्या होता है, तो a cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b into into a plus b का होल स्क्वायर, और क्योंकि यहाँ पर माइनस आता है तो माइनस थ्री ए बी होना चाहिए, बोलो ठीक है। अब आपको पता है कि भैया ए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर या ठीक है, इसे अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ए बी की वैल्यू की मुझे ज़रूरत पड़ेगी। ओके चलो कोशिश करके देख लेते हैं, इसका ज़रा होल स्क्वायर कर लेते हैं। तो a square plus b square plus two a b equals to four. ये दोनों वैल्यू तो सेम है, तो ये हो जाएगा टू ए बी और ये भी ए बी है, तो कुल मिलाकर three a b equals to four हो जाएगा। तो थ्री ए बी की वैल्यू फोर है, तो यहाँ पर सीधा सीधा फोर रखना है, तो ए प्लस बी टू हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, माइनस थ्री ए बी की वैल्यू फोर है, कुल मिलाकर four minus four zero, zero into two zero होता है, हमेशा के लिए जीरो हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। तो निहायत ही बढ़िया सवाल, बिना किसी तकलीफ के इजीली बन जाएगा आपसे, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, four x square plus y square equals to forty है, तो x into y equals to six है। आपको इसकी पॉजिटिव वैल्यू निकालनी है। भाई अगर आप इसे ध्यान से देख रहे हो तो बस आपको कुछ नहीं करना है, इसका होल स्क्वायर कर देना है। टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर करते हैं, ठीक है। क्या बनेगा इसका होल स्क्वायर? इसका होल स्क्वायर बनेगा टू एक्स प्लस वाई का whole square equals to four x square plus y square plus four x y. बोलो ठीक है, यही बनेगा। और अगर ये स्क्वायर था तो मैंने यहाँ पर अंडर रूट लगा ही दिया। अब आप समझ ही गए होगे इतने की वैल्यू आपको दी है चालीस, तो अंडर रूट चालीस तो यही हो जाएगा, plus four into x y, four into six, six four twenty four होता है, तो कुल मिलाकर अंडर रूट सिक्सटी फोर हो जाएगा। अंडर रूट सिक्सटी फोर का मतलब एट होता है और यही है value two x plus y की, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके से ये आंसर भी आ गया। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, देखो क्या लिखा हुआ है, two a plus three b equals to ten है, तो a into b equals to three है। Find the value of this. भाई टू ए का स्क्वायर आपको यहाँ दिख रहा है, थ्री बी का स्क्वायर आपको यहाँ दिख रहा है, तो समझ गए होगे स्क्वायर करना है कुछ भी नहीं, तो स्क्वायर कर देते हैं। ये हो जाएगा four a square plus nine b square plus छः छः दूनी बारह, तो twelve a b equals to hundred. बोलो ठीक है, ए बी की वैल्यू तीन दी है, बारह दी है छत्तीस, छत्तीस माइनस कर लीजिएगा, तो छत्तीस माइनस करने पर हंड्रेड माइनस थर्टी सिक्स चौंसठ बचेगा, सिक्सटी फोर आपका सही आंसर होगा option C. Again very simple, बहुत ही सीधा सा सवाल। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको आने वाले समय में इस टाइप का क्वेश्चन दोबारा देखने मिल सकता है। इतना कठिन नहीं है बट ध्यान से देखना बड़ा सिंपल है। देखो यहाँ पर आपको ये समझ में आ रहा है कि इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपने पहले देखा है तो आपको पता है कि यहाँ पर एक चेन चलती है। चेन कैसी कि भाई a minus b into a plus b equals to a square plus a square minus b square की इस तरीके से चेन चलती है। अगर यहाँ पर ये स्क्वायर में होता तो ये सीधा सीधा मल्टीप्लाई हो जाता और पावर फोर में बदल जाता, ठीक है। बट यहाँ पर ये स्क्वायर में नहीं है तो इसे स्क्वायर में कैसे बनाया जाए? तो देखो इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करूं कि ये k square minus one by k square हो जाए, तो आप बोलोगे सर इसमें ना k plus one by k multiply कर दो, तो ये दोनों मल्टीप्लाई होकर k square minus one by k square हो जाएंगे और ये दोनों मल्टीप्लाई होकर k की पावर फोर माइनस के की पावर फोर हो जाएंगे और ये दोनों मल्टीप्लाई होकर k की power eight minus one by k की पावर एट हो जाएंगे और फिर ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, फिर ये दोनों, फिर ये दोनों। तो इस तरीके से चेन चलती जाएगी और फाइनल जो हमको प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा, k की power sixty four minus one by k की पावर सिक्सटी फोर, ये हमको फाइनली मिल जाएगा। बट दिक्कत यह है कि क्योंकि ये यहाँ पर मिसिंग है, ये मैंने अपनी तरफ से मल्टीप्लाई किया था तो सेम नंबर से मुझे डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो सेम नंबर से इसे मुझे डिवाइड भी करना पड़ेगा, यानी k minus sorry k plus one by k से मुझे इसे खुद ही डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो फाइनल ये मेरा आंसर आएगा, यानी option, अ, सिक्सटी फोर, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो कुछ भी नहीं है, बस ये चेन चलती है और ये चेन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, x square plus y square plus two y plus four x plus five equals to zero. अब ये निहायती सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं है, आपको एक्स स्क्वायर फोर एक्स के साथ कुछ ऐड करके एक्स प्लस समथिंग का होल स्क्वायर बनाना है, ठीक है। चलो x square plus four x, तो इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करूं कि ये किसी का परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो देखो इसको मैं बोल सकता हूं, अगर मैं फोर फोर ऐड कर देता हूं तो ये बन जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। बचा क्या, वाई स्क्वायर बच गया है और टू वाई बच गया है। इसके साथ क्या प्लस कर दूं कि ये वाई प्लस समथिंग का होल स्क्वायर बन जाए, तो वन ऐड कर दूंगा तो हो जाएगा। अब देखो चार और एक पाँच, तो यहाँ पर ये पाँच भी दिया हुआ था, अगर कुछ कम ज़्यादा होता तो मैं इस पाँच में एडजस्ट कर देता, कम पड़ता तो इसमें ऐड कर देता, ज़्यादा होता तो कुछ इसमें माइनस कर देता, बट यहाँ पर एग्जैक्टली परफेक्टली यहाँ पर फिट हो गया। बोलो ठीक है। तो अब मैं इस पूरे को क्या बोल सकता हूँ, इसे मैं बोल सकता हूँ एक्स प्लस टू का whole square plus y plus one का whole square equals to zero, यानी ये भी इक्वल टू जीरो होगा, ये भी इक्वल टू जीरो होगा, तो एक्स की वैल्यू माइनस टू होगी और वाई की वैल्यू माइनस वन होगी। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई। अब अगर यहाँ तक समझ में आ गया है तो बस इसकी वैल्यू यहाँ पर पुट कर दो, x plus y minus two plus minus one minus three होगा upon x minus y minus two minus of minus one तो माइनस टू प्लस वन हो जाएगा, तो कुल मिलाकर minus three upon minus one यानी आंसर हो जाएगा प्लस का तीन। बोलो ठीक है भाई, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा सिंपली। मुझे नहीं लगता इस क्वेश्चन में भी आपको कोई तकलीफ हुई होगी। चलो अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल देखो क्या लिखा हुआ है, बोला है x माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus x का whole cube upon six into x minus y, y minus z, z minus x. अब जरा यहां पर ध्यान से देखो तो आपको पता होना चाहिए पहला तो कि a cube plus b cube plus c cube में अगर a plus b plus c equals to zero हो जाता है तो ये जो पूरा फॉर्मूला बनता है ये थ्री ए बी सी के बराबर होता है। बोलो हाँ। और नीचे एक तरीके से सिक्स ए बी सी लिखा हुआ है। बोलो ठीक है। तो आंसर ऐसे से ऐसा कैंसिल होने के बाद सीधा वन बाई टू बचेगा कि नहीं बचेगा। बट ये कंडीशन तो तब होगी ना जब a plus b plus c equals to zero होगा। तो चलो एक बार a plus b plus c equals to zero करके देख लेते हैं। ए का मतलब x minus y, plus y minus z plus z minus x. क्या इनको जोड़ने पर ये जीरो होते हैं? हाँ भैया बिल्कुल जीरो होते हैं, यानी हमने जो भी किया वो बिल्कुल सही है। ये से ये कैंसिल हो जाएगा, तीन बटा छह यानी एक बटा दो, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलें। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, k plus one by k equals to plus two equals to zero है, इसकी वैल्यू निकालनी है। सिंपल क्वेश्चन है, k plus one by k equals to minus two होगा, होगा कि नहीं होगा? और जब भी ऐसा होता है तो k की वैल्यू माइनस वन रखनी होती है, तो यहाँ पर माइनस वन रख दीजिए। माइनस वन की power even number plus one हो जाएगा और माइनस वन की power odd number minus one हो जाएगा। आंसर कितना हो जाएगा? जीरो, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर आइए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, three a minus a minus one by a plus this equals to what. ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया। इतने की वैल्यू इनमें से क्या होगी, बस यही बताना है और कुछ तो नहीं बताना है। तो चलो सॉल्व करते हैं इसको। भाई अगर मैं इसको एज इट इज रहने दूं, थोड़ी देर के लिए देखना, इसको मैं एज इट इज रहने देता हूं। इसे अगर मैं सॉल्व करने की कोशिश करूं कि a cube minus b cube, a cube minus one by a cube minus three a b यानी a into one by a into a minus b का मतलब a minus one by a. बोलो ठीक है, ऐसे ही बनेगा। ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ क्या बचेगा, three a minus one by a, ये बचेगा a cube minus one by a cube minus three into a minus one by a. कुछ समझ में आ रहा है, कुछ कैंसिल हो रहा है? ये पूरा का पूरा इस पूरे से कैंसिल हो रहा है, ये पॉजिटिव में है, ये नेगेटिव में है, ये पूरा का पूरा कैंसिल हो जाएगा, बच क्या जाएगा सिर्फ बीच का term a cube minus one by a cube, यानी हमारा सही आंसर होगा a cube minus one by a cube, option B हमारा सही आंसर होगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ये किसका होल स्क्वायर है आपको ये बताना है। ठीक है, निकाल सकते हो भाई, ये देख लो, ये ए स्क्वायर रहा होगा, ये माइनस टू ए बी रहा होगा और ये बी स्क्वायर रहा होगा। तो ए स्क्वायर ये किसका स्क्वायर है, सिक्स एक्स का स्क्वायर है, ये किसका स्क्वायर है, नाइन का स्क्वायर है। तो ऑब्वियसली जो फॉर्म रहा होगा सिक्स एक्स माइनस नाइन का होल स्क्वायर रहा होगा, होल स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, six x minus nine option A हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये तो देखकर कोई भी बता सकता था। ठीक है, चलिए अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, x plus one by x equals to seven है तो x cube plus one by x cube कितना होगा? सबको पता है k cube minus three k हमारा सही आंसर होता है। के क्यूब का मतलब सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री, माइनस सात तिया इक्कीस, माइनस कर लीजिएगा कितना आएगा, तो three twenty, three twenty two, तीन सौ बाईस, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है। चलिए आज के आखिरी क्वेश्चन पर आते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, ए प्लस वन का whole square plus A plus two का होल स्क्वायर इक्वल्स टू सोलह, तो इतने की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, देखो ज्यादा दिमाग नहीं लगाते, इसको सॉल्व कर देते हैं, सॉल्व कर देते हैं। देखो क्या है, ए प्लस वन का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B plus इसका होल स्क्वायर क्या होगा, A square plus B square का मतलब चार हो जाएगा, प्लस टू ए बी का मतलब फोर ए हो जाएगा, इक्वल्स टू सोलह है। बोलो हाँ, तो ये जो ए स्क्वायर वाले टर्म्स हैं इनको एक साथ ले लो, टू ए स्क्वायर हो गया, ए वाले टर्म्स है इनको साथ में ले लो तो सिक्स ए हो गया, फोर प्लस वन कितना होता है, फाइव होता है, इक्वल्स टू सोलह हो गया। अब जरा ध्यान से देखो आपको चाहिए क्या है, four A square twelve A, देखो इसका दुगना कर दूंगा तो काम बन जाएगा, इसका ये भी दुगना करने पर काम बन जाएगा, बट यहाँ पर मुझे फोर्टी चाहिए है, तो इसको मुझे किसी तरीके से बीस बनाना पड़ेगा। अगर मैं अपनी मर्जी से यहाँ पर पंद्रह ऐड कर रहा हूँ तो इक्वल टू के इधर भी पंद्रह ऐड करना पड़ेगा। पंद्रह ऐड क्यों किया, ताकि ये two A square plus six A plus twenty बन जाए और इधर थर्टी वन बन जाए। अब आप बोलेंगे सर इससे क्या फायदा हुआ, इस पूरी इक्वेशन को उठाकर दो से मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या बन जाएगा, four A square plus twelve A plus forty equals to sixty two. ये भैया वही आ गया ना जो हमें चाहिए था। बोलो हाँ, सिक्सटी टू यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से आपने अगर यहाँ तक देखा है तो वीडियो आपको ऑब्वियसली पसंद आया होगा, कुछ नया सीखने मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक keep studying, stay safe, thank you, bye bye, take care and जय हिंद।